Difference between वाले आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Holoparasitic Plants और Hemiparasitic Plants, इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है। Holoparasitic Plants ऐसे प्लांट्स होते हैं जो पूरी तरह अपने होस्ट पे डिपेंडेंट होते हैं फूड के लिए, और Hemiparasitic Plants ऐसे प्लांट्स होते हैं जो पूरी तरह नहीं लेकिन पार्शियली डिपेंडेंट होते हैं होस्ट पे अपने फूड के लिए, क्योंकि इन Holoparasitic Plants के अंदर क्लोरोफिल नहीं होता, यानी कि वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते, तो इसलिए वो पूरी तरह डिपेंडेंट होते हैं अपने होस्ट पे फूड के लिए, न्यूट्रिशन के लिए। लेकिन हेमीपैरासाइटिक प्लांट के अंदर क्लोरोफिल होता है, यानी कि वो फोटोसिंथेसिस कर सकता है और फोटोसिंथेसिस से अपना खाना बना लेते हैं। उसके अलावा उनको जो न्यूट्रिशन रिक्वायर्ड होता है उसके लिए वो होस्ट पे डिपेंडेंट रहते हैं, यानी कि वो पूरी तरह होस्ट पे डिपेंडेंट नहीं रहते। Holoparasitic Plants जो होते हैं उनको टोटल पैरासाइटिक प्लांट्स भी बोलते हैं और Hemiparasitic Plants को पार्शियल पैरासाइटिक प्लांट्स भी बोलते हैं। तो जो भी पैरासाइट पूरी तरह अपने होस्ट पे डिपेंडेंट होता है न्यूट्रिशन के लिए या फिर फूड के लिए आप कह सकते हो, तो उसको टोटल पैरासाइट बोलते हैं। और जब भी कोई भी पैरासाइट थोड़ा बहुत होस्ट पे डिपेंडेंट होता है अपने न्यूट्रिशन या फूड के लिए, तो उसको पार्शियल पैरासाइट बोलते हैं। ऐसे और कंटेंट देखने के लिए आप गूगल पे सर्च कर सकते हो B I B Kedar YouTube या फिर साइट बी I B Kedar, या फिर बेस्ट ऑप्शन ये है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को लाइक और शेयर करो अगर आपको ये वीडियो काम का लगा हो तो।